दोस्तों, इस बार भारत ने कुछ ऐसा किया है जिसने पूरी दुनिया को चौंका दिया है। बता दें कि भारत ने शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी कि एससीओ की एक बैठक से पाकिस्तानी प्रतिनिधिमंडल को धक्के मारकर बाहर निकाल दिया है। जी हां, पाकिस्तान का ये प्रतिनिधिमंडल भारत पहुंचा था, लेकिन इस प्रतिनिधिमंडल में शामिल लोगों ने एक ऐसी हरकत की जिसके बाद इन्हें मीटिंग से बाहर कर दिया गया। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पाकिस्तान की आदत है कि वो हर मंच पर जाकर सिर्फ कश्मीर का ही रोना रोता है और इसी तरह का कुछ उसने इस बार भी मीटिंग के दौरान किया। और एससीओ की बैठक में पाकिस्तान ने भारत का गलत नक्शा दिखाने की कोशिश की, लेकिन भारत ने पाकिस्तान की इस प्लानिंग को मिट्टी में ही मिला दिया और उसे फौरन वहां से धक्के मारकर बाहर निकाल दिया। ऐसे में क्या है पूरी खबर, चलिए अब इस बारे में थोड़ा सा डिटेल से आपको बताते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि पाकिस्तान के प्रतिनिधि अपने साथ एक गलत नक्शा लेकर आए थे और इस नक्शे में जम्मू कश्मीर को गलत ढंग से प्रस्तुत किया गया था। मीटिंग शुरू होने से पहले ही भारत को पाकिस्तान की इस हरकत के बारे में पता चल गया और ऐसे में भारत ने पाकिस्तान से कहा कि या तो वो नक्शा सुधार लें या फिर वो इस बैठक से तुरंत निकल जाएं। ऐसे में पाकिस्तान की टीम ने कहा कि हम तो अपने साथ यही नक्शा लाए हैं। आप तो जानते ही हैं दोस्तों कि पाकिस्तान का मकसद बैठक में हिस्सा लेने का नहीं था, बल्कि जबरदस्ती का बवाल और ड्रामा करना था। भारत ने कुछ देर तो पाकिस्तान के प्रतिनिधियों की बात सुनी, लेकिन उसके बाद इन सभी को बाहर का रास्ता दिखा दिया। जानकारी के लिए बता दें कि एससीओ के अंतर्गत होने वाली इस बैठक को भारतीय थिंक टैंक ने आयोजित किया था और इस बैठक में सैन्य चिकित्सा, स्वास्थ्य सेवा और महामारी के दौरान योगदान पर चर्चा होनी थी। लेकिन पाकिस्तान को इन सब चीजों से क्या मकसद है, उसे तो बस कश्मीर का गलत नक्शा दिखाकर सस्ता प्रचार करना था, जिसका नतीजा यह निकला कि पाकिस्तान का ये प्रतिनिधिमंडल इस बैठक में शामिल ही नहीं हो पाया और अपना गलत नक्शा लेकर उसे सड़कों पर ही भटकना पड़ा। आप जानते ही हैं कि पाकिस्तान एससीओ समूह का एक सदस्य देश है, इसलिए भारत को प्रोटोकॉल के तहत उसे हर मीटिंग में बुलाना पड़ता है। कुछ समय पहले पाकिस्तान के चीफ जस्टिस को भी एक एससीओ बैठक में हिस्सा लेने के लिए भारत आना था, लेकिन पाकिस्तान की सरकार ने ऐन मौके पर मना कर दिया और उनको भारत नहीं आने दिया गया। और बता दें कि पाकिस्तान को भारत की तरफ से इनविटेशन कई महीनों पहले ही दे दिया गया था, लेकिन ऐसे में पाकिस्तान ने इसके लिए मना नहीं किया था, क्योंकि अगर ऐसा करता तो सभी बड़े देशों के सामने पाकिस्तान की बेइज्जती होती। ऐसे में पाकिस्तान ने आखिरी समय में कुछ बहाना बनाकर इस मीटिंग में आने से मना कर दिया था। और वैसे देखा जाए तो अच्छा ही हुआ कि वो नहीं आए। ऐसे में अब देखना होगा कि अपने प्रतिनिधिमंडल की हालत देखकर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो खुद भारत आते हैं या फिर नहीं, क्योंकि जैसा कि आप सभी जानते ही हैं दोस्तों कि एससीओ की अभी एक सबसे अहम मीटिंग होनी बाकी है, जिसमें सभी बड़े-बड़े देशों के प्रधानमंत्री और प्रेसिडेंट शामिल होंगे और इस मीटिंग में हिस्सा लेने के लिए वो भारत आएंगे। लेकिन इस दौरान शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो डर की वजह से भारत आते हैं या फिर नहीं, इसका अंदाज़ा लगाना भी मुश्किल है। पाकिस्तान ने भी अभी भारत को कुछ इनविटेशन को लेकर कोई जवाब नहीं दिया है। ऐसे में अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान अहम मौके पर कुछ बहाना बनाकर इस मीटिंग के लिए मना भी कर सकता है, क्योंकि पहले से इस मीटिंग के लिए मना करना पाकिस्तान के बस की बात नहीं है। तो दोस्तों, ऐसे में इस खबर के बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताना। साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।